आजकल की गलत जिवन सैली के अनुसार मोटापा बढ़ना एक आम बात हो गई है। आजकल की बीजी लाइफ होने के कारण हम खुद पर ध्यान नहीं दे पाते। सुभह लेट तक सोना, ओफिस में लगातार बैठकर काम करते रहना, फास्ट फूड खा लेना, रात में देर तक काम करते रहना और फिर सो जाना। ऐसे में हम अपने सरीर पर बिल्कुल भी ध्यान नहीं दे पाते और इनी सब कारणों की वज़े से मोटापे का सिकार हो जाते हैं। फ्रेंड्स वैसे तो मोटापा ज्यादतर खराब जीवन सहली को अपनाने की वज़े से बढ़ता है। जैसे की अधिक मातरा में तला हुआ खाना खाना, बाजार का खाना खालेना, अधिक मातरा में खाना खालेना, सिगरेट और सराब का ज्यादा सेवन करना, सारीरिक मेहनत ने करना, आवशक्ता के अनुसार नींद ने लेना और अन्य बुरी आदतें। कभी कभी ये जैनेटिक कारण से भी होता है या फिर हार्मोन्स के इन बैलेंस होने की वज़े से भी मोटापा बढ़ता है वजन को बढ़ाना तो बहुत आसान है लेकिन वजन को घटाना उतना ही मुश्किल काम है इसलिए मोटापे को जितना जल्दी होसके उतना जल्दी घटा लेना चाहिए क्योंकि अगर हम समय के साथ वजन नहीं घटाएंगे तो हमें बलड प्रैसर और सुगर जैसी खतरनाग बिमारियां अपना सिकार बना सकती है वजन घटाने के लिए हमें अपनी जीवन सैली को हेल्दी और फिट रखना बहुत जरूरी है आज की इस वीडियो में हम आपको गर्मियों में तेजी से मोटापा कम करने वाली एक ऐसी चमतकारे ड्रिंक के बारे में बताएंगे जो आपके सरीर की चर्बी को बरफ की तरह पिगला देगी लेकिन इसके बारे में जानने से पहले आप हमारे चैनल को सबस्क्राइब करके इसके साथ वाले बेल के बटन को जरूर दबा लें ताकि आपको हमारी आगे की आने वाली वीडियो की जानकारी असानी से मिल सके आईए अब जानते हैं हमें इस चमतकारे ड्रिंक को बनाने के लिए किन किन चीजों के आशकता पड़ेगी एक लीटर एपल विनेगर ये आपको बजार में असानी से मिल सकता है 10-15 गराम तुलसी के पत्ते ये तो आपको घर पर ही मिल जाएंगे 50 गराम जीरा ये भी आपको बजार में असानी से मिल सकता है 15 गराम करी पत्ते ये भी आपको पंसारे की दुकान से असानी से मिल जाएंगे सबसे पहले तो आप तुलसी के पत्ते, जीरा और करी पत्तों को दो दिनों तक अच्छे से धूप में सुखा लें इसके बाद इन सब को पीश कर इनका पाउडर बना लें आईए अब जान लेते हैं हमें इनका इस्तमाल कवोर कैसे करना है हर रोज सुखह खाना खाने से आदे घंटे पहले आदे गिलास तेज गरम पानी में लगभग 50 ml एपल विनेगर डाल दें और साथ में इसमें तुलसी पत्ते, करी पत्ते और जीरा वाला पाउडर की आधी चमज डाल कर इसे अच्छे से मिक्स कर लें और अब इस चमतकारी ड्रिंक को धीरे धीरे पीएं, ठीक उसी तरह जैसे हम चाय या कोफी को पीते हैं लगातार 10 दिनों तक इसके इस्तेमाल के बाद आप देखोगे की आपका वजन कम होने लगा है लेकिन दोस्तो इसके साथ साथ आपको थोड़ी बहुत एक्सरसाइज भी करने पड़ेगी जो आपके वजन को कम करने में सबसे महतपुर्ण भूमिका निभाएगी क्योंकि बिना मेहनत किये आप अपना वजन कम नहीं कर सकते आईए अब बात करते हैं एक्सरसाइज के बारे में रनिंग करना यानि की दोड़ लगाना वजन कम करने के लिए सबसे अच्छी एक्सरसाइज माने जाती है आप हर रोध सुबह और श्याम के समय कम से कम 20-20 मिन्टों तक बाहर की खुली हवा में दोड़ जरूर लगाएं अगर आप बाहर जाकर दोड़ नहीं लगा सकते तो आप अपने घर की शीडियों में ही दोड़ सकते हैं आपके सरीर का वजन कम करने में ये एक्सरसाइज आपकी पूरी मदद करेगी आपको हमारे नुस्खे के साथ साथ कुछ चीजों से परहेज भी करना पड़ेगा क्योंकि हमारे सरीर में किसी भी नुस्खे का आसर तबी होगा जब हम उसके साथ बताएगे परहेज भी करेंगे आईए जानते हैं परहेज के बारे में तली हुई चीजें और बाजार का खाना एकदम बंद कर दें दूद वाली चाय पीना बिल्कुल छोड़ दें और इसकी जगह बिना दूद वाली चाय पीना सुरू कर दें धुम्र पान करना और सराब का सेवन करना एक दम कम कर दें खाना खाने के साथ साथ पानी पीने की आदत बिलकुल छोड़ दें और खाने से कम से कम 20 मिन्टों के बाद ही पानी पीएं अगर आप सचमुच अपना वजन कम करना चाहते हैं तो आज से ही हमारे द्वारा बताये गया नुस्खा इसके साथ वाले परहेज और हमारे द्वारा बताये गई एक्सरसाइज करना सुरू कर दें गारंटी से आपका वजन 5-7 किलो जरूर कम हो जाएगा और वो भी सिरफ 10-15 दिनों के अंदर आशा करता हूं कि आपको हमारी ये वीडियो जरूर पसंद आई होगी इसे लाइक और सेयर करना ना भूले और अगर आपका कोई सवाल हो या आपको कोई भी परिशानी हो तो आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं हम आपके सवाल का जवाब जरूर देंगे वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद